नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज में और आप देख रहे हैं फैमिली गुरु अमायरा के साथ। और आज मेरा आपसे एक सवाल है, क्या तुलसी का पौधा किसी को दान में देना चाहिए या नहीं? नहीं पता ना? आइए आज बारे में बात करते हैं। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को बहुत ही पवित्र माना जाता है। माना जाता है कि जिस घर में तुलसी का पौधा होता है वहीं पर पॉजिटिव एनर्जी वास करती है। इसके साथ ही मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु की भी कृपा आपको बनी रहती है, जिससे घर परिवार में हमेशा सुख शांति बनी रहेगी। मान्यता है कि तुलसी के पौधे की जड़ों में शालिग्राम का वास होता है। तुलसी का धार्मिक और आयुर्वेदिक दोनों ही तरह से महत्व माना गया है। कई औषधियों में तुलसी का प्रयोग किया जाता है। इसके साथ ही वास्तु में भी तुलसी को सकारात्मकता में वृद्धि करने वाला पौधा कहा गया है। हिंदू धर्म को मानने वाले घरों में पहले के समय में आंगन के बीचों बीच एक तुलसी का पौधा अवश्य लगा होता था। आज के समय में भी आमतौर पर हर घर में आपको तुलसी का पौधा अवश्य मिल जाएगा। सनातन धर्म में तुलसी को पूजनीय और बहुत ही पवित्र माना जाता है। तुलसी को देवी का दर्जा दिया गया है। तुलसी का पौधा किसी दूसरे व्यक्ति को दान करने से बहुत ही विशेष पुण्य जो है आपको यहाँ मिलता है, क्योंकि पौधों में भी प्राण होते हैं। एक वृक्ष या पौधा दस पुत्रों के समान होता है, अतः वृक्ष पौधों आदि का दान करने से विशेष पुण्य फल मिलता है। इसमें कोई भी संदेह नहीं है कि कार्तिक मास में पूजा दान पुण्य का बहुत ही विशेष महत्व बताया गया है। इस माह में तुलसी की आराधना और तुलसी विवाह का आयोजन किया जाता है और ऐसा करने से इसका जो फल है वो कन्यादान के तुल्य फल मिलता है आपको और अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इससे पहले देव उठनी एकादशी पर भगवान विष्णु को तुलसी दल भी अर्पित करने की परंपरा है। तो आशा करती हूँ आज आपको पता चला होगा कि तुलसी हमें किसी को देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए। बिल्कुल देनी चाहिए, आप तुलसी दान बिल्कुल कर सकते हैं और ये सुपर पॉजिटिव होता है आपके लिए। आशा करती हूँ आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आप देखते रहें फैमिली गुरु। धन्यवाद।